आज हम कक्षा 10 गणित में पाठ एक वास्तविक संख्याएँ की प्रश्नावली 1.2 हल करेंगे। इसका पहला प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। इसे हम विरोधाभास प्रक्रिया से हल करेंगे, अर्थात माना माना वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है। पहले इसे एक परिमेय संख्या मान लेंगे और फिर दिखाएंगे जो हमने माना था वो गलत है। परिमेय संख्या है। अगर कोई संख्या परिमेय संख्या होती है तो उसे a बटे b या p बटे q में लिख सकते हैं, जहां b या q जीरो नहीं होते। तो इसको ही मान लेते हैं हम, माना अंडर रूट पाँच बराबर a बटे में b, जहां b जीरो के बराबर नहीं है, और साथ ही a और b, देखो a और b अपने सरलतम रूप में है, तो a और b के बीच के बीच कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। इसका अर्थ ये है कि ये अपने सरलतम रूप में है, इनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है। अब इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। देखो यहाँ पे हमने ये मान लिया है कि ये a बटे बी के बराबर है। अगर इसको आगे कंटिन्यू करते हैं देखो तो इस पाँच बी को पाँच से गुणा कर देंगे तो a बराबर आ जाएगा वर्गमूल पाँच गुणा बी। अब दोनों तरफ वर्ग करते हैं इसका हम। वर्ग करने पर a का वर्ग बराबर पाँच बी का वर्ग। अब देखो दाहिनी तरफ वाली संख्या, दाहिनी तरफ वाली संख्या मतलब पाँच बी का स्क्वायर, ये पाँच से विभाजित हो जाएगी। जब दाहिनी तरफ पाँच से विभाजित हो जाएगी तो बाईं भी विभाजित हो जाएगी, पक्का है, क्योंकि अगर दाहिनी विभाजित है तो बाईं भी विभाजित होगी, क्योंकि दोनों आपस में बराबर हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि देखो पाँच इसका गुणनखंड है, इसका मतलब पाँच ए स्क्वायर का भी गुणनखंड है। तो दिस इम्प्लाइज पाँच ए स्क्वायर का गुणनखंड है। यहाँ से ये पता लगा कि पाँच इसका गुणनखंड है। इसे हम ले लेते हैं, इसे लेते हैं समीकरण एक, बाद में इसका प्रयोग करेंगे। ये समीकरण नंबर दो आ गई या तथ्य नंबर दो आ गया है। अब आगे बढ़ते हैं। अगर पाँच ए स्क्वायर का गुणनखंड है तो पाँच ए स्क्वायर को यानी कि ए को ले सकते हैं हम पाँच गुणा में के। देखो पाँच ए स्क्वायर का गुणनखंड है, अर्थात पाँच ए का भी गुणनखंड है, ये भी लिखना जरूरी है। और इसी को लेते हैं हम नंबर दो।
पाँच ए का गुणनखंड है, मतलब पाँच ए, पाँच से ए विभाजित हो जाएगा, तो ए बराबर हमने ले पाँच के, दोनों तरफ वर्ग किया इसको, तो ये आ गया ए का वर्ग बराबर पच्चीस के का वर्ग। अब देखो ए स्क्वायर के इस मान को हम रखते हैं समीकरण एक में, समीकरण एक से देखो समीकरण एक में रखने पर हमें क्या मिलेगा, एक में यहाँ पे ए स्क्वायर है तो ए स्क्वायर की जगह क्या आएगा, पच्चीस के स्क्वायर, तो पच्चीस के स्क्वायर बराबर यहाँ आ जाएगा पाँच बी का स्क्वायर। दोनों तरफ पाँच से भाग हो जाएगा तो यहाँ बचेगा पाँच के का वर्ग बराबर बी स्क्वायर। अब इसे देख के क्या लगता है, जैसे हमने यहाँ पे रिजल्ट निकाला था ना कि ए स्क्वायर बराबर पाँच बी स्क्वायर, वैसे देखो यहाँ बी स्क्वायर पाँच के स्क्वायर आ गया। तो इससे हमें क्या पता लगता है कि पाँच बी स्क्वायर का गुणनखंड है, पाँच बी स्क्वायर का गुणनखंड है। अगर पाँच बी स्क्वायर का गुणनखंड है तो पाँच बी का भी गुणनखंड होगा, बी का गुणनखंड है। ये हमारी समीकरण नंबर तीन आ गई। अगर ध्यान से देखें हम समीकरण नंबर दो ये वाली और समीकरण नंबर तीन इसको देखो, इन दोनों में इसमें लिखा है पाँच ए का गुणनखंड है और यहाँ लिखा है पाँच बी का गुणनखंड है। और हमने शुरू में क्या सपोज किया था कि ए और बी के बीच में कोई भी गुणनखंड नहीं है, अर्थात ये हमारी कल्पना के विपरीत है। तो यहाँ लिख सकते हैं हम कि ये हमारी कल्पना के विपरीत है, ये हमारी कल्पना के विपरीत है, विपरीत है, या ये हमारी कल्पना से विरोधाभास करती है। और ये ऐसा क्यों हुआ है, यहाँ लिखेंगे आगे, यह ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारी कल्पना गलत थी, इसलिए वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। हमने कल्पना क्या की थी कि वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है। देखो अगर हम कल्पना ही गलत करेंगे या गलत चीज़ को ही मान के चलेंगे तो रिजल्ट भी गलत आएगा। इसीलिए हमारे पास ये रिजल्ट आया है कि ए और बी के बीच एक कॉमन गुणनखंड आया, मतलब उभयनिष्ठ गुणनखंड है, वो है पाँच। ये ऐसा इसलिए आया क्योंकि हमने माना था कि अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या नहीं परिमेय संख्या है। तो हमारी कल्पना गलत हो गई, इसका मतलब है कि हमने गलत सपोज किया था, अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है।